नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अजमेरा, ajmera fashion surat से एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel ajmera fashion में। दोस्तों, Surat की अगर बात करूं तो प्रिंट साड़ी के लिए Surat बहुत फेमस है, बहुत ज़बरदस्त, हिंदुस्तान ही नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर यहाँ से साड़ीज़ का जो कलेक्शन है वो एक्सपोर्ट भी किया जाता है। और India की बात करूं तो बहुत लंबे स्केल पे यहाँ से साड़ियों का सभी क्षेत्र में जितने भी स्टेट हैं वहाँ पे जाए माल जाता है। प्लस अलग-अलग स्टेट के हिसाब से अलग-अलग क्वालिटी यहाँ पे बनती है। उसकी प्रिंट जो होती है वो अलग-अलग स्टेट में जो प्रिंट चलती है वो प्रिंट भी बनाई जाती है। तो आज जो हम ये एपिसोड जो अभी शूट कर रहे हैं इसमें मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ सिर्फ और सिर्फ प्रिंट साड़ियों के कलेक्शन की। अब इन प्रिंट साड़ियों की बात करूं तो ये प्रिंट साड़ी काम आती है लेने देने में। किसी के यहाँ शादी होती है तो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ साड़ी लेने देने के लिए लगती है, वहाँ पे ये साड़ी काम आती है। डेली वियर की अगर बात करूँ तो डेली वियर में कंज्यूमर जो घर पे साड़ियाँ पहनता है, एक लेडीज जो घर पे साड़ी पहन के घर का काम वाम करती है, वहाँ पे ये साड़ी लगती है। और अगर बात करूँ इन साड़ियों की तो कई पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं जो लाख लाख साड़ी, दो दो लाख साड़ी बांटती है अपने अपने क्षेत्र में अपने अपने लोगों को, वहाँ ये साड़ी यूज़ होती है। और अगर बात करूँ तो किसी भी धार्मिक आयोजन में ये जो साड़ियाँ यूज़ में होती है, एक जो कोई धार्मिक आयोजन होने जा रहा है, मुरारी बापू की कथा होने जा रही है, या किसी भी बड़े संत की कोई अगर वो कथा होती है तो उसके अंदर एक जैसी साड़ियाँ पहनी जाती है, तो वहाँ ये सब साड़ियाँ काम में लगती है। अगर बात करूँ इसके रेंज की, कहाँ से ये शुरू होती है, तो ऐसे तो लोएस्ट साड़ी हमारे पास फोर्टी फाइव रुपीज़ से स्टार्ट होती है, लेकिन वो साड़ी डायरेक्ट नहीं पहनी जाती है, उस पर वैल्यू एडिशन करना पड़ता है। वैल्यू एडिशन बोले तो कोई बुटीक वगैरह जो चलाती हैं लेडीज़, उन लोगों के काम की वो चीज़ होती है, उस पर लेस वगैरह लगा के वो लोग उसको सेल करती है। लेकिन अगर बात करूं printed saree की तो ऐसे तो हम रेट नहीं बताते हैं किसी भी प्रोडक्ट का, लेकिन चूंकि ये एक लोवेस्ट रेंज है हमारे यहाँ से जो printed saree स्टार्ट होती है तो वो होती है नाइन्टी नाइन रुपीज़ से स्टार्ट होती है। ये विदाउट ब्लाउज़ आती है ये साड़ी, और ये डायरेक्ट पहनने के खूब काम आती है। अगर बात करूं कोई फेरी वाले होते हैं जो साइकिल पे ले जा ले जा के साड़ी बेचते हैं, या छोटा सा एक टेम्पो अपना रख लिया है, वो टेम्पो में भर के सौ, दो सौ, पाँच सौ साड़ी ले जाते हैं, गांव-गांव देहात देहात के अंदर बेचते हैं, तो ये सब साड़ियों का कलेक्शन वहाँ पे भरपूर बिकता है। एरिया वाइज हम लोग इसके अंदर कलेक्शन रखते हैं। राजस्थान में जो बिकता है वो राजस्थान के हिसाब से रखते हैं, साउथ में जो बिकता है वो साउथ के हिसाब से रखते हैं। हर जगह हर गांव देहात में फेरी वाला जो कस्टमर होते हैं, फेरी वाले जो होलसेलर्स होते हैं, वो सब ये सब साड़ियाँ खूब बेचते हैं, देने लेने के लिए तो काम आती है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। अब इसके अंदर साड़ियों की अगर बात करूं तो 99 रुपीज़ के ऊपर फिर रेंज और ऊपर चली जाती है। 99 की भी होती है, 115 की भी होती है, 135 की भी होती है, 150 की भी होती है, 170 की भी होती है, 200 की भी होती है। ये सब साड़ी डायरेक्ट पहनने के काम आती है। ये सब साड़ी डायरेक्ट मिल से प्रिंट होके आती है। इसको हम कटिंग करते हैं और सीधा बेचने के लिए लगा देते हैं। इसके ऊपर किसी तरीके का कोई वैल्यू एडिशन नहीं होता है। ऊपर की रेंज की बात करूँ तो फिर अलग अलग कपड़े आ जाते हैं, इसके अंदर अलग अलग डिजाइन्स आ जाती है, मिलें चेंज हो जाती है, प्रिंट चेंज हो जाते हैं, क्वालिटी का बेस नीचे का चेंज हो जाता है। इस तरीके से बहुत सारी क्वालिटी आती हैं। जो ये पूरा डिपार्टमेंट आप जो देख रहे हैं, मैं डीओपी साहब से बोलूँगा कि एक बार वो पूरा घुमा के दिखाएं ये डिपार्टमेंट। इसकी पैकिंग भी अलग-अलग तरीके से होती है। कोई पैकिंग सिर्फ थैली के अंदर होती है, कोई पैकिंग अगर बात करूं तो एक एक बंडल उसका पैक करके हम लोग रखते हैं। कोई पैकिंग अगर मैं बात करूं तो वो इस तरीके से ये 10-10 साड़ियों की पैकिंग होती है इस तरीके से। ये मैं आपको फिर से क्लियर कर दूं, ये सारा विदाउट वैल्यू एडिशन होता है। और पैकिंग की बात करूं तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही खूबसूरत पैकिंग कुछ इस तरीके की भी होती है। तो ये सारी अलग-अलग पैकिंगें हैं जो ये सब आइटम्स को हम लोग प्रोवाइड करवाते हैं। इसके बाद प्रिंट साड़ी के कलेक्शन की ही बात करूं तो, तो इस पे आ जाता है वैल्यू एडिशन। वैल्यू एडिशन बोलते हैं जैसे ये प्रिंट साड़ी आपने वहां पे देखी थी विदाउट एनी वैल्यू एडिशन, ये हो गया। फिर उसके ऊपर वैल्यू एडिशन। वैल्यू एडिशन बोले तो ये बॉर्डर इसके ऊपर लगा दिया, बॉर्डर लगा दिया, उसके ऊपर ये डायमंड वगैरह लगा दिए, मतलब कुछ भी उसके ऊपर एक एक्स्ट्रा वैल्यू का एडिशन कर दिया है उसके ऊपर। ये डिपार्टमेंट पूरा आता है वैल्यू एडिशन का। अब जो डिपार्टमेंट आपने वहाँ देखा था वो 6 मीटर का डिपार्टमेंट था। 6 मीटर बोले तो 530 की साड़ी आती है, 70 सेंटीमीटर का ब्लाउज आता है, टोटल हो गई साड़ी 6 मीटर की। ये डिपार्टमेंट में 6 मीटर भी आता है और 630 भी आता है, दोनों इसके अंदर आते हैं। इसके अंदर आप पाउच बैग लेना चाहते हैं, ये इस तरीके से ये देख सकते हैं आप। ये वैल्यू एडिशन हुई हुई साड़ी है। मैं आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब करता हूँ। अब इसमें वैल्यू एडिशन की बात करूं तो देखिए डायमंड लग गए, बॉर्डर लग गया है और ऊपर से डायमंड भी लग गए हैं। अब एक पाउच अगर मैं उठा के देखता हूं तो इसके अंदर ये इस तरीके से पूरा कंबो रहता है। ये अलग-अलग डिजाइन्स हैं, इसमें 2, 2, 4, 2, 6 डिज़ाइन का ये कंबो रहता है पूरा। अब ये 6 साड़ी कंबो में आपको 6 डिज़ाइन अलग-अलग मिल गई है।
अलग अलग डिज़ाइन मिलने से क्या होता है, एक कोई नई नया रिटेलर जो बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है वो ऐसे दस पाउच ले लेता है अलग अलग रेंज के, अलग अलग रेट के, तो उसके पास में सिक्सटी साड़ी पहुंचती है। सिक्सटी साड़ी के अंदर उसको साठ डिज़ाइन अलग अलग मिल जाती है। अब एक रिटेलर के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्शन रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर कोई लेडीज़ घर से बिज़नेस को स्टार्ट करना चाहती है तो उसके लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है कि वो इस तरीके के दस अलग अलग पाउच ले लें तो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर उसको रेंज पूरी बन जाती है। ये पाउच पैकिंग की बात हो गई। इसी के साथ आता है ये बॉक्स पैकिंग भी आते हैं। अलग अलग आइटम्स हम लोग रखते हैं अलग अलग पैकिंग के अंदर, जिसको जैसी पैकिंग लेनी है उस पैकिंग के हिसाब से वो पूरा ले सकते हैं। तो ये डिपार्टमेंट जो आप देख रहे हैं, ये पूरा डिपार्टमेंट एक सेक्शन, दो सेक्शन, तीन सेक्शन को मिला के ये डिपार्टमेंट को तैयार किया गया है। इसमें सिर्फ और सिर्फ वैल्यू एडिशन रहती है और वो भी सिर्फ और सिर्फ प्रिंट के ऊपर रहती है। ये इस तरीके से माल तैयार किया हुआ रहता है। अब इस वैल्यू एडिशन में अगर मैं बात करूं तो बहुत सारी क्वालिटीज़ आती हैं। छः मीटर भी आती है, छः तीस भी आती है। जैसा कि मैंने छः मीटर के बारे में आपको पूरी तरीके से डिस्क्राइब किया, वैसे ये अब जो देख रहे हैं आप क्वालिटी, ये ब्रासो की क्वालिटी है, ये पूरी छः तीस की है। मैं चाहूँगा डीओपी साहब से कि भाई ये एक बार इसको नज़र कराएं पूरी साड़ी को। ये ब्रासो है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही यूनिक चीज़ है। ये साड़ी आती है छः तीस कट की। छः तीस कट को डिस्क्राइब अगर मैं करूं तो साढ़े पाँच मीटर की साड़ी होती है और अस्सी सेंटीमीटर का उसका ब्लाउज़ होता है। तो ये साड़ी हो गई छः तीस कट की। छः तीस के कट के में भी बहुत सारा कलेक्शन हमारे पास में अवेलेबल है। वैल्यू एडिशन में ही अगर मैं बात करूं, ये किसी पार्टी का माल निकला हुआ है, ये अभी चला जाएगा, लेकिन इसमें चीज़ें और भी आती है। जैसे बॉर्डर और डायमंड तो मैंने आपको दिखाया, पर बॉर्डर में भी बहुत सारी अलग अलग वैरायटीज़ के बॉर्डर इसमें आते हैं। मैं ये साड़ी आपको खोल के दिखाऊं जिससे कि आप समझ पाएंगे कि मैं क्या आप लोगों तक एक संदेश, एक जानकारी पहुंचाना चाहता हूं। साड़ी बहुत ही खूबसूरत है, यूनिक पीस है। ये देखिए, ये इसका मॉडलिंग किया हुआ फ़ोटो रहता है। ये मैं आपको दिखाया, अब साड़ी आपको दिखाता हूँ मैं। अब इस पे जो बॉर्डर लगाया है ये आप देखिए, बहुत ही सुंदर और बहुत ही यूनिक बॉर्डर है। एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टाइल से इस बॉर्डर को पूरे को इस पे पैच किया हुआ है। तो ये अलग-अलग तरीके के वैल्यू एडिशंस हैं जो हम लोग करके रखते हैं साड़ियों के ऊपर, और वो साड़ी फिर आप लोगों तक पहुंचाते हैं। इसके भी कैटलॉग्स वगैरह आते हैं, डिज़ाइनें अलग-अलग आती हैं, बहुत सारा कलेक्शन इसके अंदर रहता है। ये सारा कलेक्शन जो आप देख रहे हैं ये सारा प्रिंट का ही कलेक्शन है। इसमें कैटलॉग्स आते हैं। मैं दो चार कैटलॉग आपको और खोल के दिखाता हूँ।
ये देखिए, इसमें छः साड़ी का कैटलॉग है। ये संतूर फैब्रिक जॉर्जेट, ये देखिए बहुत ही सुंदर, उम्दा और व्यवस्थित आइटम है। ये इस तरीके से ये देखिए, देख सकते हैं आप। तो ये ऐसे बहुत सारे कैटलॉग्स, बहुत सारा कलेक्शन आपको हमारे पास में मिलने वाला है। आज जो वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ वो सिर्फ प्रिंट के कलेक्शन की बात कर रहा हूँ। ज़्यादा वीडियो को लेंथी करना नहीं है, इसके लिए मैं आपको और चीज़ें इसमें नहीं दिखा पाऊँगा, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बताऊं तो आपको एक छत के नीचे ajmera fashion के अंदर साड़ी, साड़ी में भी सारी वैरायटीज़, प्रिंट हो चाहे डाइड हो चाहे कॉटन हो चाहे सूती साड़ी हो चाहे सिल्क साड़ी हो, एवरी वैरायटी आपको मिलने वाली है। उसके साथ साथ kurtis, leggings, petticoat, blouse, fall, lehenga chunni, dress material, suit pieces, अगर हैंडलूम में अपन जाएं तो आपको बेड शीट्स वगैरह, आपको कर्टन्स वगैरह, पर्दे जो आते हैं वो आपको मिलने वाले हैं, टॉवल्स आपको मिलने वाले हैं, हैंकीज़ आपको मिलने वाली है। तो आ, अगर आप किसी भी तरीके से हमसे जुड़ना चाहते हैं, चाहे एक डीलर के रूप में, चाहे एक होलसेलर के रूप में, या एक रिटेलर अगर आप ऑलरेडी हैं तो, या फिर आपको करना है बिज़नेस, नया बिज़नेस स्टार्ट करना है, आप घर पे हैं, आपके पास एक्स्ट्रा समय है थोड़ा बहुत, आप लेडीज़ हैं, महिला हैं, आप हाउसवाइफ हैं, तो आप इस बिज़नेस को छोटी सी अमाउंट लगा के 20 से पच्चीस हज़ार रुपये में भी स्टार्ट कर सकती हैं और बहुत अच्छे तरीके से स्टार्ट कर सकती हैं। एक अपॉर्चुनिटी आपको ये मिलती है कि Ajmera fashion is the one stop destination, जहाँ पे आपको पूरा कलेक्शन मिलता है, प्लस उस रेट में मिलता है जिस रेट में एक डीलर और होलसेलर को हम कपड़ा देते हैं। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए ये बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए, आप कर सकते हैं। देखिए, मेहनत तो किसी भी काम में करनी पड़ती है, पुरुषार्थ तो आपको करना ही पड़ेगा। थोड़ा बहुत आप पुरुषार्थ करेंगे, बाकी पुशअप हम लोग की तरफ से आपको पूरा मिलने वाला है। आप एक कदम बढ़ाइए, हम दस कदम आपके साथ चलने को तैयार हैं। पर कुछ ना कुछ ज़रूर कीजिए, एक्स्ट्रा समय जो भी आपके पास बचता है उसको यूज़ कीजिए और एक नई ज़िंदगी की शुरुआत कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाला समय आप लोगों के लिए शुभ हो, मंगलमय हो। Wish you all the best for new business. Thank you.